तो क्या हाल भाई, देखो यार हम लोग लेकर आ चुके हैं एक और नया स्टंट रेस और भाई आज का स्टंट रेस ना यार बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा और ज़्यादा ही बड़ा होने वाला है। और जो विनर है ना उसका प्राइस मनी भी हमने ऑलरेडी मतलब फिनिश पॉइंट पर रख दिया है और जो कि बहुत ज़्यादा ही ज़्यादा है। तो देखते हैं भाई कि आज का वो सरप्राइज़ प्राइस मनी कौन जीतता है। हमेशा की तरह भाई स्टार्ट कर दिया है कलुए ने। क्या बात है कलुए की, बहुत ही शानदार जंप। और वाह भाई साहब, इसे कहते हैं यार असली जंप, बिल्कुल फिल्मी स्टाइल। भाई साहब हमारे देश में ना एक समय था जब यार मतलब ना गोलगप्पे वाले, आइसक्रीम वाले, मंचूरियन और फ्राइड राइस वाले, मतलब इन सब के जो ठेले होते थे ना वो हम दोस्तों के अड्डे हुआ करते थे। वहाँ पर भाई सारे दोस्त मिलते थे, खाते पीते थे, एंजॉय करते थे, मज़े करते थे, सब कुछ बढ़िया चल रहा था। लेकिन तब भाई अचानक से आ गई एक बीमारी, ना ना कोरोना नहीं, स्ट्रीट फ़ूड व्लॉगर। जी हाँ, और जब से साला ये बीमारी आई है ना, बहनचोद स्ट्रीट फ़ूड के नाम पे ना कुछ भी बिक रहा है। साला फेमस होने के लिए और क्रिएटिविटी के नाम पे ना साले कुछ भी बेच रहे हैं भाई, भाँग भोसड़ा लौड़ा लहसुन कुछ भी मिक्स कर दो और बस बेच दो। साला ओरियो के पकौड़े, मैगी की ice cream, Maggi milk shake, Parle G का ऑमलेट, कोक मैगी और तो और बहनचोद फ्राइड आइसक्रीम।
कुछ भी कुछ भी।
साला आइसक्रीम भी फ्राई हो सकती है, ये तो मुझे पहली बार पता चला यार। और पता है भाई ये सारी चीजें मतलब हो क्यों रही हैं ऐसी अतरंगी चीजें, क्योंकि भाई जो पुराने जमाने के जो स्ट्रीट फ़ूड वाले थे ना, उनका काम था भाई खाना बेच के पैसे कमाना। लेकिन अब वाले जो स्ट्रीट फ़ूड वाले हैं ना ना उनका काम है भाई और उनका मकसद है बस फेमस होना, फिर चाहे जैसे मर्जी हो, फिर चाहे भैया वो रो रो के वड़ा पाव बेचना हो या नाक की तरह दूध को डसना हो या फिर सर्कसगिरी करके भाई साहब फूड को सर्व करना हो। जैसे कि भाई ये बकचोदी किए बिना तो खाना मिल ही नहीं सकता। और भाई साहब हमारे देश में नल्लागिरी तो इतनी है ना कि सारा बकचोदी और ड्रामेबाजी तो पहले फेमस होती है। तभी तो देखो हमारे देश में भाई बिग बॉस कितना फेमस है।
बात तो सही है।
और एक टाइम था भाई जब ना सिनेमा घरों में आप अपनी फैमिली के साथ नहीं जाते थे, लोग ना अकेले अकेले जाते थे फिल्म देखने। लेकिन आजकल तो भाई आप खाना खाने भी फैमिली के साथ नहीं जा सकते। हाँ, क्योंकि साले खानों के नाम ही ऐसे हैं कि भाई फैमिली के साथ जाना नामुमकिन है। Carry Minati Maggi, Sunny Leone Maggi. सोचो तुम अपने पापा के साथ गए खाना खाने और वेटर ने आके कहा लीजिए सर मियाँ खलीफा मैगी, और फिर सोचो फिर तुम्हारा क्या हाल होगा।
अरे बड़े खतरनाक लोग हैं।
और गलती से भी भाई साहब तुमने ये बकचोदी वाले स्ट्रीट फूड से खाना खा लिया ना, तो भाई साहब तुम्हारे बचने के चांसेस उतने ही हैं जितने कि उर्फी जावेद के कपड़े।
क्योंकि भाई साहब ये लोग अपने खाने में चीज, बटर और ऑयल तो ऐसे यूज करते हैं भाई जैसे लड़कियों के फेस पे मेकअप, साला दोनों ही जानलेवा।
बात तो सही है।
ये देखो 100 ग्राम ब्रेड पे 2 किलो चीज। साला इसकी पहली बाइट खाते ही तुम ऑपरेशन टेबल पे और दूसरी बाइट खाते ही यमराज के भैंसे पे, और ना यकीन होना तो खा के चेक कर लेना। और भाई साहब जब से ये बंदा भाई बिल गेट्स से मिला है ना भाई साहब, अब ये चाय वाला नहीं मोटिवेशनल गुरु बन चुका है। जी हाँ, और खुद को तो भाई बिल गेट्स का बाप ही समझने लगा है ये। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि अगर मोदी जी कहीं गलती से इसके चाय के टपरी पे आ जाते तो फिर से ये खुद को हिंदुस्तान का बादशाह ही समझने लग जाता। खैर हमें क्या करना भाई, मैं कई बार साला सोचता हूँ कि भाई ये स्ट्रीट फूड वाले इतना ज़्यादा चीज़ और बटर डालते क्यों हैं भाई भर भर के किलो में। तब मुझे पता चलता है भाई कि ना ये तो स्कैम है। असल में भाई इनका होता है कॉन्ट्रैक्ट डॉक्टरों के साथ कि डेली का एक हार्ट पेशेंट ले आओ और ट्वेंटी परसेंट कमीशन। और साला सबसे बड़े बकचोद तो मुझे ये स्ट्रीट फूड व्लॉगर वाले लगते हैं। बहनचोद गंदा से गंदा, घटिया से घटिया खाना खा के भी ना कहते हैं ओ वाह कितने अच्छे खाना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, ओ वाह। साला इनसे ज़्यादा अच्छा रियल तो भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई लगता है यार। और यहाँ पर भाई लेकिन कलुआ बहुत शानदार परफॉर्मेंस देता हुआ हुआ यार, लगा नहीं था कि भाई इतना बड़ा स्टंट रेस ये जीत जाएगा, लेकिन जिस हिसाब से परफॉर्म कर रहा है शायद से जीत जाएगा। और लेकिन भाई अभी भी स्टंट रेस बहुत ज़्यादा बाकी है भाई। ये देखो यार अभी तो मतलब हमने शायद 50% भी नहीं कंप्लीट किया है। यहाँ पर है भाई, ओहो ये क्या है भैया, लो यहाँ भी भाई कोक आ गया। ध्यान से देखना कहीं इसके अंदर भी मैगी ना हो। स्ट्रीट फूड वाले भाई मैगी और चीज़ को ना ऐसे यूज करते हैं भाई जैसे कि अदरक लहसुन, खूब मार मार के। और भाई साहब ये सारी चीज़ें तो बंदा फिर भी बर्दाश्त कर रहा था, लेकिन बेलागिरी देखो यार कितनी ज़्यादा है हमारे देश में कि भाई खाना खाते हुए लोग अपनी वीडियो अपलोड कर रहे हैं और उस पर भाई मिलियंस में व्यूज आ रहे हैं।
क्या बात है भाई, यहाँ पर कलुए के भाई बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देते हुए हौले हौले चढ़ा यार। ओए आराम से, ओ भाई साहब बच गया यार, यहाँ पे बना तो मुझे तो लगता है नीचे ही गिर जाएगा, लेकिन सही क्या बात है, टैंकर्स के ऊपर यहाँ पर है ऑब्स्टिकल, थोड़ा सा रुक जा, वेट करना पड़ेगा भाई साहब मूविंग ऑब्स्टिकल के जाने का। क्या बात है भाई साहब, कलुआ भाई बहुत ही शानदार। यहाँ पर है एक टूटा हुआ प्लेन, क्या बात है यार, इस प्लेन को देख के ना मुझे पबजी के प्लेन की याद आ रही है, वो जो लॉबी में पड़ा होता था यार, है ना, बिल्कुल ऐसे ही होता था भाई। लेकिन यहाँ पर ओहो बहुत सही कलुए साइड से बचते हुए, लेकिन यहाँ पर थोड़ा पेशेंस के साथ खेलना होगा क्योंकि भाई ऑब्स्टिकल से तो भरा पड़ा हुआ है ये रोड, और कलुआ भाई पेशेंस लेस होता हुआ, क्या बात है। फिर से भाई एक और ऑब्स्टिकल, ओ भाई ये तो मैंने पहली बार देखे हैं यार, मतलब ऐसे रोटेटिंग। लेकिन खैर कोई बात नहीं, कलुआ भाई आराम से पार करना यार, इसको संभल कर। वो भाई ये सबसे बड़ा है भैया, संभल कर संभल कर जल्दी से निकल जा भाई, यस बहुत सही। लेकिन अभी भी भाई स्टंट रेस बहुत ही ज़्यादा है और बहुत ही डिफिकल्ट तो अब आया है, क्या बात है। हौले हौले भाई बहुत ही पतला है और पूरा गोल घूम के जाना है। कलुआ भाई अपने बहुत, ओए ओए क्या बात है कलुआ भाई, बहुत सही भाई साहब। यहाँ पर बहुत ही शानदार टर्न लिया है और अब है भाई टनल में, वो बहुत सही टनल में है रोटेटिंग ऑब्स्टिकल, इससे बचना होगा, लेकिन सीधा जाके टकराया है कलुआ। ये ओए होए संभल के यार, क्या कर रहा है भाई तू, लो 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 लो, मैंने कहा था साले को कि थोड़ा सा भाई संभल के रह, हौले हौले पेशेंस के साथ चला, लेकिन ये माने तो ना मेरी बात, डीक फुटवा के बैठ गया अब। पर वो भाई साहब, ओ क्या बात है भाई, भाई साहब जैसा को <laughs> मुझे तो लग रहा था कि भाई कलुआ नहीं जीतेगा, लेकिन ये भाई मुझे पता नहीं था कि भाई हम लोग फिनिश पॉइंट में पहुंच चुके हैं। और क्या बात है भाई साहब, ये देखो यार, जैसे कि मैंने तुम लोगों को बताया था यार कि भाई विनर का फिनिश पॉइंट पे प्राइज मनी रखा हुआ है, और ये देखो यार कितना सारा प्राइज मनी है यार, मतलब ये देखो भाई वहां से लेके भाई ये सारा का सारा गोल्ड ट्रेस भी भाई कलुआ के हैं, ये इतने सारे कैश रखे हुए हैं, ये सारे कैश भी भाई कलुआ के हैं, ये सारी गोल्डन कार्स, ये वैन, ये सब कलुआ का है। और इतना ही नहीं भाई साहब, देख रहे हो ये सारे डायमंड्स भी कलुआ के ही हैं भाई साहब। इतना तो भाई साहब अंबानी के पास भी ना हो शायद, नहीं भाई उनके पास हो सकता है, लेकिन भाई अब कलुआ के पास भी है। कलुआ भाई कैसा लगा यार हमारा प्राइस मनी? बहुत शानदार है SHONJ भाई, thank you यार, थैंक यू वेरी मच। ये तो ढेर सारे हैं, इसको कलेक्ट करने में तो मेरी जान निकल जाएगी, बहुत टाइम लगेगा। वो तो बिल्कुल तूने सही कहा। तो चलो भाई मैं तो चला अपना प्राइस मनी कलेक्ट करने, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लगेगा और शाम को पार्टी भी तो देनी है।
तो चलो भाई कलुआ को करने दो यार अपना प्राइस मनी को कलेक्ट। और आपको यार अगर यार वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना and please do subscribe the channel to stay connected.
एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।